नमस्कार दोस्तों, आप सब कैसे हैं? तो चलिए दोस्तों, आप लोग खुश रहिए, मस्त रहिए। आ गया है दही बड़ा का रेसिपी जो होली में बनता है दोस्तों, होली स्पेशल रेसिपी है। ऐसे कोई मेहमान आए, गेस्ट आए, कोई फंक्शन हो, पार्टी हो, उसमें भी ये दही बड़ा बना सकते हैं दोस्तों। बहुत ज़्यादा खिला हुआ है, नहीं मीठा सोडा, नहीं बेकिंग पाउडर, नहीं कोई ज़्यादा फुलाने का तामझाम, फिर भी इतना परफेक्ट बनेगा कि आप लोग हैरान रह जाएंगे इस रेसिपी को देख करके। ये बिहार का फेमस रेसिपी है दोस्तों और स्पाइसी मसाले के साथ बना है। तो खट्टी मीठी चटनी वाली तो रेसिपी खाए होंगे आप लोग, लेकिन इस तरह से स्पाइसी मसाले वाला दही बड़ा बनाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी होगा दोस्तों, यकीन मानिए। और इस रेसिपी को बनाना बहुत इजी है, झटपट से बनने वाली ये रेसिपी है, लेकिन इसमें एक एक ऐसा ट्रिक लगा है या ऐसा एक एक आइडिया है जो आपको बहुत बनाने में इजी कर देगा और एकदम से परफेक्ट बनेगा। तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता है। आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो को बीच में स्किप ना कीजिएगा दोस्तों, इसका फुल वॉच कीजिए इस वीडियो का, जिससे आप लोग को भी इस तरह से दही बड़ा बनाना आ जाए झटपट से, एकदम होटल जैसा दही बड़ा बनेगा। तो चलिए इसके लिए लेना है उड़द। ये मैं रखी थी दो तीन घंटा पहले पानी में डाल करके। एक कप उड़द है जिसको धोई बोलते हैं, और दो कप पानी। एक कप धोई, दो कप पानी। इसको पहले तीन घंटा चार घंटा आराम से फूलने दीजिएगा डाल करके। तो तीन चार घंटा बाद मैं लाई हूँ इसको। अब बड़ा वाला मिक्सी जार में इसे डालना है। दो पानी से धुलाई कर दीजिएगा पीसने से पहले। तो मैं दो पानी से धुलाई करके इसको लाई थी। अब इसको बड़ा वाला मिक्सी जार में डाल देना है दोस्तों। और इसमें फिर डालना है सौ ग्राम के अंदाज पानी। और फिर बीच में एक बार ढक्कन खोल के भी देखिएगा, अगर थोड़ा पानी अगर और इसमें लगेगा तो बाद में भी डाल के पीस सकते हैं। जब भी इसमें परफेक्ट पानी डालेंगे तभी बढ़िया से मिक्सी चलेगा, नहीं तो ज़्यादा हार्ड हो जाता है तो स्मूथ नहीं पिसाएगा। देखिए मैं इस तरह से पानी एक छोटा कटोरी से डाली हूँ, अंदाज पीसी हूँ, लेकिन फिर बीच में थोड़ा पानी और लग रहा है। तो इस तरह से एक बार देख लीजिएगा और थोड़ा पानी और डाल करके मैं इस तरह से बैटर तैयार करी हूँ। तो इसको अब एक बर्तन में निकाल लेना है। इस बर्तन में निकाल लेने के बाद में देखिए एकदम से परफेक्ट है दोस्तों। तो इसमें अब अलग से पानी मिक्स करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा और एकदम से परफेक्ट मात्रा बना है पानी का इसमें। अब इसे निकाल करके ढक्कन बंद करके रख दीजिए दो मिनट तक साइड में। तब तक के लिए अगला प्रोसेस हो जाएगा। अगला प्रोसेस में इसे देखिएगा कि अब क्या-क्या मसाले इसमें पड़ेंगे, क्या कुछ इसमें पड़ेगा। तो इसके लिए लेना है थोड़ा सा adrak, हरा मिर्च, इन सबको बारीक कटिंग कर लेना है इस तरह से। तो बारीक कटिंग हो गया है। अब इसको देखिए बढ़िया से थिक हो गया है बैटर, एक मिनट ही लगा है। इसमें अब डाल देना है हरा मिर्चा, adrak. अब इसमें डाल करके फिर नमक डालना है स्वाद अनुसार। तो देखिए इस तरह से बारीक कटिंग कीजिएगा मिर्चा adrak को, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और नमक अपना स्वाद अनुसार डालिए, फिर अलग से और नमक इसमें पड़ेंगे, इसलिए अभी इसमें जितना नमक चाहिए उस हिसाब से डालिएगा। फिर दही के हिसाब से आगे चल के बताऊंगी। अब इसको बढ़िया से फेंट लेना है। इसे झटपट से हाथ चलाइएगा दोस्तों, जितना ही फेंटिएगा इसे उतना ही फुला फुला बैटर तैयार होगा। नहीं मीठा सोडा का ज़रूरत पड़ेगा, नहीं बेकिंग पाउडर का ज़रूरत पड़ेगा और नहीं कुछ देर फुला कर रखने का ज़रूरत पड़ेगा। तो इस तरह से अगर हाथ चलाइएगा इस बैटर में तो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त ये दही बड़ा बनेगा दोस्तों। तो देखिए एकदम से खिला खिला बैटर तैयार हो रहा है। इसे चार मिनट तक आराम से फेंटिएगा, जिसे बढ़िया से एकदम खिला हुआ बने, कोई मेहनत ना दिखे और एकदम बाहर मार्केट जैसा ये दही बड़ा बने। तो ये बढ़िया से अब फेंटा गया है। फिर अगला प्रोसेस पे चलिए। एक बर्तन बैठाना है, कोई भी बर्तन आप लीजिए, चूल्हा ऑन कर देना है और इसमें पानी डालना है। अपना अंदाज से मैं इसमें पानी डेढ़ लीटर के अंदाज डाली हूँ। दही बड़ा पूरा बढ़िया से फूलना चाहिए इसलिए। अब इस पानी को गर्म करना है बॉयल आने तक और इसमें डालना है एक पिंच हींग और एक spoon नमक। मैं डेढ़ spoon एक spoon डाल रही हूँ, आप अपना अंदाज से डालिएगा। अब इसमें डाल करके बढ़िया से मिक्स करके बॉयल आने तक पकाना होगा, ढक्कन कवर करके। हींग इसमें दही बड़ा को स्वाद को भी बढ़िया बढ़ाएगा और पचने में मदद करेगा दोस्तों, पाचन शक्ति को भी बढ़ाएगा, जिससे आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। एसिडिटी वाले लोग भी खा सकते हैं, तो इसलिए मैं हींग डाली हूँ। अगर आपको हींग का स्वाद पसंद ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। अब देखिए ये पानी ठंडा होने के लिए, हल्का नॉर्मल होने के लिए साइड में रखिए। हींग नमक घुल गया है, साइड में रखिए। और ये लीजिए सरसों का तेल, फौरन चूर्ण वाला है, मैं यही यूज करती हूँ, नहीं तो पतंजलि बहुत बढ़िया होता है हेल्थ के लिए। और सरसों तेल का ऐसे भी कोई भी रेसिपी स्वादिष्ट बनता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, इसलिए मैं ये ले रही हूँ।
अब इस तेल को डाल देने के बाद में चूल्हा ऑन कीजिएगा, फ्राई वाला बटन लगाइएगा, थोड़ा सा गर्म होने तक छोड़िएगा, तब इसमें थोड़ा छोटा साइज़ का डालिएगा दही बड़ा। छोटा साइज़ का डालने के बाद में ऊपर फेंक देगा तो समझ जाइए तेल बढ़िया गर्म हो गया है। अब इसमें एक लेना है डब्बू, जिसको कलछुल बोलते हैं। इसमें अगर साइज़ बाय साइज़ दही बड़ा आपको बनाना हो तो इस तरीका को फॉलो कीजिएगा। थोड़ा सा तेल लीजिए इस डब्बू में, फिर दही बड़ा डालिए और फिर कढ़ाई में पलट दीजिए। तो एकदम एक बराबर साइज़ बनेगा इस दही बड़ा का और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो देखिए इस तरह से हो गया है इतना तैयार। फिर मैं हाथ से भी बना के दिखाऊंगी, वीडियो पे बने रहिए आप लोग, लेकिन इस तरीका को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। अगर गेस्ट मेहमान के लिए बनाएंगे तो कोई स्पेशल ही डिज़ाइन बन जाएगा। अब हाथ से अगर बनाएंगे तो इस तरीका से हाथ से बनेगा। अपना अंदाज से इसमें आकार दीजिए, छोटा बड़ा जैसा बनाना हो आपको। तो देखिए इस तरह से इसमें फ्राई करना होगा दोस्तों। और इसमें फ्राई करने का भी एक एक तरीका ऐसा बताऊंगी जो आपको बहुत ही इजी हो जाए और परफेक्ट बने। तो वीडियो पे बने रहिए, बीच में स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। अब ऊपर से गर्मा गर्म तेल इस डब्बू से डालना है, कलछुल से। आप ऊपर से तेल डालने का कारण मैं आगे चल के बताऊंगी। तो इसी तरह से सारे दही बड़े पे तेल डालिएगा ज़रूर। अब ऊपर का जो हिस्सा होता है पलटते टाइम चिपकने का डर होता है दोस्तों, तो इस पे अगर गर्मा गर्म तेल डालिएगा तो इस तरह से इजी तरीका से पलटा जाएगा और इसका लुक नहीं बिगड़ेगा, परफेक्ट होगा। तो इस तरीका को फॉलो ज़रूर कीजिएगा। अब इस तरीका से सारे उलट लेना है दही बड़ा। देखिए डालने से डबल हो जाएगा तेल में डालते, और इससे भी डबल होगा आगे चल के बताऊंगी दही में डालते। तो वीडियो पे बने ही रहिएगा, बीच में स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। आप लोग से रिक्वेस्ट है कि बीच में स्किप मत कीजिए वीडियो को, जिसे आप लोग आधा अधूरा सीख करके ही रह जाएं। इस रेसिपी को पूरा देखिए वीडियो और फुल वीडियो देख करके फुल तरीका को फॉलो कीजिए, जिससे बिहारी स्टाइल में आप लोग दही बड़ा बना सकें। तो देखिए इस तरह से हो रहा है तैयार। फ्राई वाला बटन पर लगाइएगा, लो फ्लेम बिल्कुल मत कीजिएगा, मीडियम या हाई फ्लेम पर इसे बनाना है, लो पे नहीं, ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेगा। और वो गर्मा गर्म पानी में इसे डालते जाना है निकाल निकाल करके।
तो देखिए इस तरीका से इसको इतना फ्राई कीजिएगा, तीन से चार मिनट लग जाता है एक बार एक ट्रिप वाला फ्राई में। अब देखिए इसको पानी में डाल करके ऊपर से चला देना है थोड़ा और ढक्कन कवर कर देना है। ढक्कन इस पे रख दीजिए जिससे बढ़िया पानी एब्जॉर्ब करे। फिर दूसरा बार उसी तरीके से सारा फ्राई कर लेना है। जितना बैटर है सब इसी तरीके से फ्राई हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से सारा फ्राई कर लेने के बाद में अगला प्रोसेस पे बने रहिएगा। और अगला प्रोसेस पे ऐसा ऐसा मसाला इसमें ऐड करूँगी कि आप लोग हैरान रह जाएँगे दोस्तों, इतना स्पाइसी मसाला रहेगा इसका कि ज़बरदस्त बनेगा। आप लोग कभी भी इस दही बड़ा को बना सकते हैं, कोई गेस्ट मेहमान से तारीफ़ ले सकते हैं दोस्तों। अगर एक बार इस तरह से दही बड़ा बना लिए आप लोग तो आपको आस पड़ोस बनाने के लिए पूछेगा कि आप मेरे यहाँ भी बना दीजिए, चाहे बताइए कैसे बनाते हैं आप दही बड़ा। तो देखिए इस तरीके से भी दूसरा ट्रिप हो गया है फ्राई, इसको भी उसी तरह से पानी में डाल देना है। अगर इस दही बड़ा को ऐसे भी खाना है तो वो भी आइडिया मैं दिखाऊंगी। देखिए सारा तेल बच गया है दोस्तों, बिल्कुल कम तेल लगा है और दही बड़ा मस्त बन गया। तो इतना कम तेल में इस तरीका को फॉलो करके बनाइए। और देखिए ये कितना खिल खिल करके डबल हो गया है, सीधे दो गुना ज़्यादा बढ़ गया है इसका साइज। बहुत खिला हुआ दही बड़ा बना है दोस्तों। तो इसे साइड कर करके दूसरा वाला भी सेट करना है। और थोड़ा सा मैं साइड में रखी हूँ जिसको कोरगर बोलते हैं लोग, ऐसे घर में लोग कोरगर बोलते हैं कि थोड़ा सूखा सूखा भी खाना होगा, छोड़ दीजिएगा। आ, लेकिन आप लोग क्या बोलते हैं सूखा दही बड़ा को, बताइएगा कमेंट में। तो देखिए कितना बढ़िया फूल गया इतना जल्दी, मात्र एक मिनट डेढ़ मिनट लगा है अभी। बहुत परफेक्ट हुआ है दोस्तों, वाह मस्त है एकदम। तो इस मस्त दही बड़ा को बनाना बिल्कुल मत भूलिए। इस होली पे बनाइए, दिवाली पे बनाइए, सभी त्योहार पे बनने वाला ये रेसिपी है, दशहरा पे बनाइए। तो इस होली पे नज़दीक त्योहार आने वाला है होली का, तो इस होली पे ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा। उसको छोड़ दीजिए पाँच मिनट के लिए, चार मिनट के लिए या दो मिनट के लिए। तब तक के लिए ये मैं कोरगर जो रखी थी सूखा वाला, इस पर थोड़ा सा ऊपर से सॉस लगाइए। अगर तीखी चटनी वाले लोग हैं तो तीखी चटनी भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं बच्चों को दे रही हूँ इसलिए थोड़ा सॉस डाल रही हूँ। और एक खाइए, इस तरीका से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, चाय के साथ भी बढ़िया लगेगा, ब्रेकफास्ट में भी बढ़िया लगेगा। तो ऐसे भी आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। और फिर ये दो से तीन मिनट हो गया है दही बड़ा को, अगला प्रोसेस बताऊंगी। तब तक के लिए इधर मसाला बना लेना है। इस मसाला के लिए चूल्हा ऑन कीजिए, कढ़ाई बैठाइए, इसमें डालना है थोड़ा सा sabut dhaniya, थोड़ा सा sabut jeera, चार Sukha Lal mircha और इन सबको बढ़िया से लो फ्लेम पे भून लेना है। लो फ्लेम पे बढ़िया से ए, कलर नहीं चेंज होगा और एकदम सेंटेड गंध वाला ये भुनाई होगा दोस्तों। तो एकदम लो फ्लेम पे इसे भुनिएगा, हाई और मीडियम मत कीजिएगा। इसको बढ़िया से टाइम थोड़ा दे करके भून लीजिए लो फ्लेम पर ही, जिससे इसका स्वाद बरकरार रहे और दही बड़ा का टेस्ट को बढ़ाए, सेंटेड गंध को भी फैलाए। जो दही बड़ा बनने के बाद घर में स्वाद ही स्वाद गूंजे दोस्तों। इस सेंटेड गंध से लोग तुरंत बता देंगे कि लगता है दही बड़ा बना है और स्पेशल मसाले वाला दही बड़ा बना है। तो देखिए इस तरह से इसको भून लेना है। भुनाई हो गया है। अब ठंडा करने के लिए रख दीजिए साइड में एक मिनट के लिए। ठंडा हो जाएगा तब इसे छोटा वाला मिक्सी जार लीजिएगा और उसमें पाउडर बढ़िया बनाना है। अभी वीडियो पे बने रहिए। तब तक के लिए दही तैयार करना है। इधर दही लेना है अपना अंदाज से, जितना आपको दही बड़ा है उस हिसाब से लीजिए दही। तो ये ताज़ा दही है, फ्रेश दही है, ज़्यादा खट्टा दही नहीं है दोस्तों। और गाय के दूध से मैं बनाती हूँ दही, घर पे बनाती हूँ, बाहर से मैं दही नहीं खरीदती, मैं घर पे दही बनाती हूँ। तो वही है गाय के दूध से बना हुआ दही। अगर गाय के दूध से परफेक्ट दही की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसमें काला नमक और उजला नमक अपना स्वाद के अनुसार डाल करके फेंट लीजिए और फेंटते फेंटते दो मिनट टाइम लगेगा, लेकिन इस तरह से एकदम स्मूथ हो जाना चाहिए। अब दही फेंटा गया है, मसाला बना लेना है। छोटा मिक्सी जार में डाल के पीसिएगा जिससे बढ़िया से पाउडर तैयार हो जाए। तो इसे बढ़िया पाउडर तैयार कर लीजिए। अगला प्रोसेस पे बताऊंगी कि अब इसको कैसे तैयार करना है। तो पाउडर तैयार हो गया है दोस्तों। अब इधर देखिए दही बड़ा कितना बढ़िया मस्त खिल गया है। ऐसा दही बड़ा तो आपने नहीं बनाए होंगे, लेकिन शायद अगर बनाए भी होंगे तो बताइएगा कमेंट में कि सेम ऐसा ही है या कुछ अलग तरीका से आप लोग बनाते हैं। तो इसको अब एक बर्तन में लगाइए या कोई भी आप बाउल में लगाइए, बर्तन आप अपना हिसाब से लीजिएगा। और इस तरह से दही बड़ा को पानी से अलग निकाल करके हल्का हल्का पानी मैं निचोड़ी हूँ जिसे दही बढ़िया एब्जॉर्ब करे। तो इस तरह से सेट कर देने के बाद में फिर ऊपर से इसमें डालना है दही। देखिए पानी इतना बचा, पानी में निचोड़ी थी। इस पानी को आप कढ़ी में यूज कीजिए, सब्जी में यूज कर कीजिए, कुछ आप ये इसको यूज कर जाइएगा, बढ़िया टेस्टी स्वाद लगेगा क्योंकि हींग है उसमें। तो देखिए मसाला भी एकदम पाउडर बन गया है। अब इसमें ऊपर से दही लगाइए, फेंटा हुआ दही जो मैं रखी थी उसको लगा रही हूँ। इस पे दही लगा लेने के बाद में फिर मैं मसाला ऐड करके दिखाऊंगी और अभी मैं इसे कट लगा के भी दिखाऊंगी, खा कर के भी दिखाऊंगी। वीडियो पे बने रहिए। तो देखिए इस तरह से दही लग जाने के बाद में ऊपर से फिर मसाला लगाइए।
नमक तो हर जगह ऐड हुआ है, आपको पता ही है दोस्तों, तो उसी तरीका को फॉलो कीजिएगा। और अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, जिसे हमें भी खुशी मिले। और इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे अगर वीडियो देखते होंगे तो फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और यूट्यूब चैनल पे नए आप लोग होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर दबाइएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, जिससे हमारी नई नई रेसिपी आप लोग तक जाए और आप लोग आसानी से सीख पाएँ। इसलिए हमें सपोर्ट कीजिए। वीडियो पसंद आने पर एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिए। तो देखिए दही बड़ा बन के हो गया है तैयार। वाह, मस्त दही बड़ा है दोस्तों। होटल में भी ऐसा हेल्दी और स्वादिष्ट नहीं मिलेगा, मैं गारंटी के साथ बता रही हूँ। लेकिन इस दही बड़ा को इस होली पे ज़रूर बनाइए और ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए इसको मैं कट लगा के दिखा रही हूँ। वाह, मस्त है, एकदम रुई की तरह स्पंजी बना है दोस्तों। तो इस तरह से रुई की तरह स्पंजी दही बड़ा आप लोग एक बार ज़रूर बनाइएगा। और हमें थोड़ा सपोर्ट दीजिए, हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Sadhna kitchen Bihari हमारा चैनल का नाम है और इंस्टाग्राम का भी वही नाम है, फेसबुक पेज का भी वही नाम है। सब जगह फॉलो ज़रूर कीजिएगा। और इस तरह से रेसिपी आप लोग इजी इजी तरीका से बनाइए, हमें सपोर्ट करके हमारी आइडिया को सीखिए। और फिर हम मिलेंगे नई नई रेसिपी के साथ। और सप्ताह के तीन दिन हमारा लाइव में आप लोग ज़रूर जुड़िएगा। आज लाइव फिर हम करेंगे आठ बजे शाम में, आप लोग मिलिएगा। फिर मिलेंगे अगले दिन। Bye bye.